हेलो एवरीवन, आज हम लोग इस video में बात करने वाले हैं CC post पर जो INTERVIEW होने वाला है उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो इस video को शुरू करने से पहले एक बात बोलना चाहेंगे, जो आप लोग इस video को अंत तक ज़रूर देखेंगे क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है यह video.
तो हम लोगों ने यहाँ पे इस पूरे सेक्शन को पांच पार्ट में डिवाइड किए हैं, तो एक एक करके हम लोग इस सब की जानकारी को देखेंगे। तो सबसे एक में जो हम लोगों ने यहाँ पे रखा है, जो यहाँ पे आपका ड्रेस से संबंधित, तो आप लोग को पता ही है जो आप लोग को ड्रेस जो है फॉर्मल ड्रेस आप लोग को पहन कर जाना है। तो इसमें आप लोग जो है कोई भी चूक नहीं करेंगे, आपका फॉर्मल ड्रेस है तो फॉर्मल ड्रेस ही पहन कर जाना है। तो नंबर एक में हम लोग यही जानकारी आप लोग को देना चाह रहे थे ड्रेस से संबंधित। तो अब हम लोग नंबर दो को देखते हैं। नंबर दो में हम लोग ने लाए हैं आप लोगों के INTERVIEW के लिए एक्टिविटी से संबंधित। तो एक्टिविटी से संबंधित के बारे में कुछ जानकारी है जो जान लीजिए। जिस रूम में आप लोग का INTERVIEW होगा और वहाँ पे जब बुलाया जाएगा तो आप लोग गेट पर इंटर करते ही आप मे आई कम इन सर बोलेंगे और उसके बाद इंटर करेंगे। जब आप रूम के अंदर इंटर करेंगे तो सबसे पहले आप गुड मॉर्निंग या गुड इवनिंग जो भी आपका समय हो उस हिसाब से आप वहाँ पे, अ, संबोधन करेंगे। अगर उस पैनल में कोई मैडम हैं तो सबसे पहले उनको आपको बोलना होगा गुड मॉर्निंग या गुड इवनिंग, जो भी समय हो उसके अनुसार। उसके बाद जो सर होंगे उनको आपको यह संबोधन करना है। उसके बाद आपको चेयर पर बैठने के लिए बोला जाएगा। तो जो है आप जब बैठिएगा जो चेयर पे, उस पे आप स्ट्रेट बैठिएगा, ना कि जैसे घर पे बैठते हैं उस अनुसार, एकदम स्ट्रेट आप बैठेंगे। और उसके बाद अपने हाथों को अपने पैर पर रखेंगे, दोनों पैर पर दोनों हाथ को आराम से, ना हाथ को इधर उधर बिल्कुल नहीं करना है। यहाँ पे ये बात आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है। और अपने फेस को बार-बार अपने हाथ से बिल्कुल नहीं टच करेंगे। INTERVIEW के दौरान जब आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो आप अपने हाथों को ऊपर टेबल पर इधर उधर नहीं करेंगे। आप अपना हाथ जो है अपने पैर पर आराम से रखेंगे और स्ट्रेट बैठेंगे और सवाल का जवाब जो है आप देंगे। बहुत लोगों का आदत होता है जो कोई भी बात बोलना हो तो हाथ का इशारा इधर उधर करते हैं, तो ये चीज़ यहाँ पे ध्यान रखेंगे, हाथ को आप बिल्कुल इधर उधर नहीं करेंगे, एकदम आराम से रिलैक्स होकर बैठेंगे और स्ट्रेट बैठेंगे और अपने फेस को अपने हाथों से बिल्कुल टच नहीं करेंगे। तो ये सब चीज़ जो है ध्यान में रखने वाली बात है, छोटी-छोटी बात है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। अब हम लोग यहाँ पे तीसरे नंबर में जो रखे हैं जो क्वेश्चन आंसर से संबंधित है, जो आप लोग से जो क्वेश्चन पूछा जाए, कोई भी क्वेश्चन, तो उसका आंसर जो होगा आप बहुत ही सरल और छोटा, ज़्यादा बड़ा उसका आंसर नहीं देंगे। जितना छोटा से छोटा हो सके आप उसका आंसर देंगे, जो उसमें से कोई क्वेश्चन ना निकल पाए जल्द से जल्द। तो ये चीज़ जो है ध्यान में रखिएगा। और जब भी आप आंसर देंगे तो आप आई कांटेक्ट बिल्कुल बना के रखेंगे। आप इधर उधर देखकर आप अपना आंसर नहीं देंगे, बिल्कुल आई कांटेक्ट में जो भी INTERVIEW ले रहे हैं और जो भी क्वेश्चन पूछेंगे उस पैनल में से, उनसे आई कांटेक्ट एकदम बिल्कुल बना हुआ रहना चाहिए जब भी आप आंसर देंगे उस समय। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए उस समय भी आप इधर उधर बिल्कुल नहीं देखेंगे। ये सब चीज़ ध्यान में आपको रखना है। तो तीसरे नंबर पे ये चीज़ जो है आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आपको जो आंसर देना है एकदम सरल और लघु, छोटा, ज़्यादा बड़ा आंसर नहीं देना है। तो अब हम लोग चार नंबर को देखने जा रहे हैं। तो चार नंबर में जो हम लोग आपके लिए लाए हैं INTERVIEW से संबंधित ही है, जो आप लोग के मन में है, जो INTERVIEW के लिए क्या करें, INTERVIEW का तैयारी कहाँ से करें, INTERVIEW के लिए गाइड कहाँ से मिलेगा, तो ये सब चीज़ के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहली बात, INTERVIEW के लिए आपको खुद से प्रिपरेशन करना पड़ेगा। और INTERVIEW में आप कोई भी चीज़ से कोई भी सवाल को रट कर आप उसका आंसर नहीं दे सकते हैं। इसका एक छोटा सा एग्जांपल आप ले लीजिए। आप कोई भी पैराग्राफ का दस लाइन का कोई भी पैराग्राफ आप उसको रट के और एक आईने के सामने उसका उसको ही फिर रिपीट करके देखिए, आप कहीं भी अटक जाइएगा। ये चीज़ बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। और यही पैराग्राफ को आप दस लाइन के पैराग्राफ को आप समझ लीजिए और उसके बाद आईने के सामने जाकर आप फिर से इसी चीज़ को रिपीट कीजिए, तो यहाँ पे आप नहीं अटकेंगे। आप समझ चुके हैं उस चीज़ को, तो जब आप बोलिएगा तो वहाँ पे अगर बीच में का एक लाइन छूट भी जाए तो वो आप रुक नहीं पाइएगा, आप फ्लो में आगे उसको मैनेज करते हुए निकल जाइएगा। लेकिन यहाँ पे रटने में क्या होता है, रटने के बाद जब आप कोई भी चीज़ बोलिएगा डायरेक्ट फ्लो में, तो जब भी आप बीच में रुकिएगा तो आपका दिमाग सीधे स्ट्राइक करेगा जो इसके अगले लाइन क्या है, वो वहाँ पे रुक जाएगा, उस चीज़ को वो रिकॉल करने लगेगा, तो यहाँ पे आप अटक जाइएगा और ये सब चीज़ जो है आपको INTERVIEW में बैड परफॉर्मेंस में आ जाएगा। तो यहाँ पे रट के तो INTERVIEW का जो है क्वेश्चन का आंसर देना बहुत ही मुश्किल है, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। रटने के बजाय आप उस चीज़ को समझ लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब रही बात जो यहाँ पे क्वेश्चन किस प्रकार का आएगा, तो क्वेश्चन जो है देखिए, क्वेश्चन के बारे में तो कुछ कहा नहीं जा सकता है, यहाँ पे तो एक ही चीज़ से आपको चार पांच क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। तो यहाँ पे आप क-, अभी क्या कर सकते हैं, तो अभी आप जो है इसके प्रिपरेशन के लिए अपने ग्रेजुएशन को फोकस कर सकते हैं मेन पेपर पे। और यहाँ पे जो है जो लोग मैट्रिक पे दिए हैं तो वो लोग मैट्रिक के, के बारे में अपना कुछ थोड़ा बहुत देख लेंगे अपने सब्जेक्ट के बारे में। उसके बाद यहाँ पे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो ये सब चीज़ को भी देख लीजिएगा। और जीविका से संबंधित जो जानकारी है वो आपका जो है हम लोगों ने जो बुक दिया था उसमें पूरे क्लियर तरह से आपको समझा कर दिया गया है। आप एक घंटे में उस पूरे बुक को 48 पेज का है, जिसमें कुछ पेज तो ऐसे ही है, तो उसको आप एक घंटे में आराम से रीड कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर थोड़ा बहुत आप लोग को परेशानी होगा तो गूगल से भी आप लोग उसको सर्च कर सकते हैं। तो जीविका के बारे में उसमें तो बहुत अच्छे से समझाया गया है, तो हमको नहीं लगता है जो आपको दिक्कत होगी। अगर थोड़ा बहुत अगर क्वेश्चन आपके मन में हो तो गूगल से भी उसका हेल्प ले सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो है इम्पोर्टेंट है, तो ये चीज़ आप लोग देख लीजिएगा। और बिहार के योजना के बारे में भी आप लोग देख लीजिएगा, बिहार के योजना से भी आपको क्वेश्चन रिलेट कर दिया जाएगा। और रिज्यूम, हाँ सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे रिज्यूम में जो आप दिए होंगे उसको आप देख लीजिएगा, जो अगर एक्स्ट्रा कुछ दिए होंगे तो वहाँ से भी आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। और INTERVIEW के क्वेश्चन का जहाँ तक बात है तो INTERVIEW का क्वेश्चन का कोई दायरा नहीं होता, ये तो आप अपने हिसाब से प्रिपरेशन करके जाइएगा INTERVIEW का। लेकिन INTERVIEW में इंटरव्यूअर के ऊपर डिपेंड करता है जो वो क्या पूछेंगे, वो कुछ भी पूछ सकते हैं, उनके ऊपर डिपेंड करता है। उस आपसे एक ही क्वेश्चन जब आपसे पूछा जाए उसी में से तीन चार क्वेश्चन निकाल के आपसे लगातार पूछ दिया जा सकता है। तो यहाँ पे जो है कुछ भी कहा नहीं जा सकता है, हम लोग ये भी नहीं कह सकते जो बोल रहे हैं यहीं से आएगा, लेकिन, लेकिन आप लोग प्रिपरेशन तो करके जाएंगे ना अपने हिसाब से कुछ। तो ये सब चीज़ जो है आप लोग देख लीजिएगा, सब जानकारी जो है ये सब कॉमन है, तो आप लोग इसे, आ, कवर कर सकते हैं। अभी समय है आपके पास तो आप लोग कवर कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और INTERVIEW में आप रिलैक्स होकर INTERVIEW दीजिएगा। INTERVIEW में सबसे बड़ी बात क्या होती है, जो INTERVIEW में आपका 20 चीज़ जो है वहाँ पे नोटिस किया जाता है, उसमें से एक चीज़ आता है आपका एजुकेशन। तो ये सब चीज़ ध्यान में रखिएगा, आपका एक्टिविटी से लेके आपका ड्रेसिंग सब चीज़ चेक होते रहता है। तो ये सब चीज़ जो है आप इस, इसके लिए ज़्यादा मतलब माइंडली डिस्टर्ब ना हो, आप इसका प्रिपरेशन करें और जो भी, अ, क्वेश्चन आए उसको आराम से आंसर दीजिएगा, तो उसमें कहीं से कोई दिक्कत नहीं आएगी।
और प्रिपरेशन के लिए तो आप ये सब चीज़ कर सकते हैं। और जीविका के बारे में आपके अंदर जो जिज्ञासा है वो आपको बुक से कुछ हेल्प मिल जाएगा और थोड़ा बहुत अगर बच जाए तो उसे गूगल से आप ले सकते हैं। तो ये थी चौथे नंबर में जानकारी। अब आते हैं हम लोग पाँचवें नंबर में क्या जानकारी लाए हैं। तो पाँचवें नंबर में आपके द्वारा पूछा गया प्रश्न को हम लोग इसमें डिस्कस करने वाले हैं। हमने एक पोस्ट डाला था, उसमें हम बोले थे जो INTERVIEW पर हम लोग वीडियो बनाने वाले हैं, तो आपका मन में जो क्वेश्चन हो आप पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे जो पूछा गया है उस पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे अब हम लोग एक एक करके जो भी क्वेश्चन पूछा गया है उसके डिस्कस हम लोग करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला जो क्वेश्चन पूछा गया था, आठ सूत्री के बारे में बताएँ। तो चलिए हम आप लोग को बुक में ले चलते हैं, इस सारी जानकारी आपको बुक में मिल जाएगा। बुक पर चलिए हम लोग अब बुक पर इसकी जानकारी को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो ये जो आठ सूत्री के बारे में जो आपके द्वारा पूछा गया है, यहाँ पे देखिए मुख्य सिद्धांत और अपरिवर्तनीय तत्व, यहाँ पे जो है ये छः प्रकार की जानकारी आपको यहाँ पे दी गई है इस बुक में। तो आप यहाँ से इस बुक में इस क्वेश्चन का भी आंसर आराम से आप लोग ढूंढ सकते हैं। अब यहाँ पे पूछा गया है जो CC का पोस्ट जो है उस पर किस प्रकार से काम करना है या काम किया जाता है, तो उसकी भी जानकारी आपको थोड़ा सा आगे बढ़िएगा तो यहाँ पे बहुत अच्छे से इसको पूरे डिफाइन करके बताया गया है जो किस प्रकार से काम करना होता है CC को। तो ये जो आप देख रहे हैं सामुदायिक समन्वयक, तो ये CC का ही हिंदी में सामुदायिक समन्वयक बोला जाता है। तो आप जो है इसके बारे में भी इस बुक से जानकारी ले सकते हैं, बहुत ही सरल भाषा में इसको जानकारी दिया गया है। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है, जो आप जीविका के बारे में क्या जानते हैं, जो INTERVIEW में इस प्रकार का अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो हम किस प्रकार से आंसर देंगे। तो आप यहाँ पे इसके बारे में भी जानकारी जो है इस शुरू में ही ये दिया गया है, तो आप यहाँ से भी इसका आंसर आप तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको जानकारी दिया गया है परियोजना का मुख्य अपरिवर्तनीय तत्व के जो है यहाँ पे दिया गया है। तो आप लोग इसको पढ़ के भी इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे फिर भी हम लोग अपने तरफ से एक छोटा सा आंसर देने का प्रयास कर रहे हैं, तो आप लोग इस प्रकार से इसको अपने अनुसार बना सकते हैं। तो आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए जो आप जीविका में क्यों आना चाहते हैं, तो आप ये क्वेश्चन का जवाब में आप ये भी बोल सकते हैं, जीविका परियोजना से बहुत प्रभावित हुए हैं। जीविका परियोजना के द्वारा हमारे समाज में बदलाव लाने में अहम भूमिका निभाया जा रहा है। जीविका परियोजना के अंतर्गत जो जीविका दीदी हैं उनके द्वारा बहुत ही सराहनीय कार्य किया जा रहा है।
जिससे कि जीविका दीदी के आर्थिक स्थिति में तो सुधार आ ही रहा है, साथ ही साथ हमारे ग्रामीण समाज के विकास में जीविका दीदी के द्वारा महत्वपूर्ण योगदान दिया जा रहा है। जीविका परियोजना को और आगे बढ़ाने में हम अपना योगदान देना चाहते हैं, जिससे कि हमारे ग्रामीण समाज में और सुधार आ सके। आप इस प्रकार से जो है इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। आप इसमें चाहे तो और कुछ ऐड करना चाहे तो कर सकते हैं। आप यहाँ पे ये भी ऐड कर सकते हैं कि बिहार सरकार की बहुत सारी योजनाओं को जीविका दीदी के द्वारा संचालित किया जाता है। जैसे मैं अभी जो अभी पौधा लगाने की जहाँ तक बात थी तो उसमें जीविका दीदी का महत्वपूर्ण योगदान था और यहाँ पे राशन कार्ड बनाने में जीविका दीदी का महत्वपूर्ण योगदान था। तो ये सब आप इसमें ऐड कर सकते हैं। आप ये भी बोल सकते हैं जीविका परियोजना के आने से हमारे ग्रामीण समाज की महिलाओं में बहुत जागरूकता आई है, जिससे उनके आर्थिक स्थिति में भी बहुत सुधार आया है और जो है हमारे समाज में भी जो है इससे विकास हो रहा है। उनके द्वारा उद्योग लगाने से हमारे ग्रामीण समाज के बहुत सारे युवाओं को रोज़गार मिल रही है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे इसमें जो भी ऐड करना चाहते हैं इसमें ऐड कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप अपने अनुसार इसमें ऐड करके आप इसका जवाब दे सकते हैं। और यहाँ से आपसे जो है इसमें से आपका क्वेश्चन नहीं जल्दी बन पाएगा। इसमें से अगर क्वेश्चन बनेगा क्या, जो हमारे ग्रामीण समाज में किस प्रकार से विकास हो रहा है, इसके बारे में अगर आपसे उसी क्वेश्चन में से पूछ लिया जाए तो आप ये बोल सकते हैं जो जीविका दीदी के द्वारा बहुत सारा उद्योग जो है लगाया जा रहा है, बहुत सारा कुटीर उद्योग भी लगाया जा रहा है, जिससे जो है हमारे समाज में युवाओं को रोज़गार भी मिल रही है। तो इस प्रकार से आप इसमें ऐड करके ये जानकारी आप दे सकते हैं। तो ये जो है आप इस बुक को भी पढ़िएगा तो आपको बहुत सारा जानकारी आपको यहाँ से इकट्ठा हो जाएगा। तो आप रटेंगे नहीं कोई भी चीज़ को, रटने से तो काम नहीं बनेगा ना, आप उसको समझ लीजिए जो आखिर इस परियोजना के अंतर्गत हो क्या रहा है, इससे लाभ कि कहाँ तक हो रहा है। तो आपको जब आंसर दीजिएगा तो आपका आंसर खुद ब खुद तैयार होते जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग जो है इसके लिए इस बुक को एक बार रीड ज़रूर कर लीजिए। इस बुक में बहुत सारी जानकारी आपको दिया गया है और ये बुक में ज़्यादा पेज तो है नहीं, आप एक घंटा में चाहे तो इसको रीड कर सकते हैं। और इस बुक को हम लोग टेलीग्राम चैनल पे पहले ही अपलोड कर दिए हैं और इसका लिंक जो है हम लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप लोग वहाँ से डायरेक्ट टेलीग्राम चैनल पे जाके इस बुक को लोड कर सकते हैं। और ये भी कर सकते हैं जो टेलीग्राम चैनल पर direct D K M four U search कीजिएगा, चैनल आ जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा बुक को और एक बार इसे रीड कर लीजिएगा। एक से दो घंटे में आप आराम से इसको रीड कर लेंगे। इसमें बहुत सारी जानकारी दिया गया है और बहुत ही सरल भाषा में आपको जानकारी इसमें देखने को मिलेगा।
आपके पोस्ट से संबंधित, जीविका किस प्रकार से काम करता है, ये सब चीज़ इसमें दिया गया है। तो यहाँ पे जो आप लोगों ने क्वेश्चन पूछा है उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर इस बुक में आराम से आपको मिल जाएगा और आप इसको रटिएगा नहीं, बस इसको समझ लीजिएगा। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है, जो ग्रेजुएशन जो है केमिस्ट्री है, होम साइंस है, तो हम इसको किस प्रकार से जीविका से रिलेट कर पाएंगे, हमसे किस प्रकार से मतलब क्वेश्चन पूछा है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले जानने वाली बात है, जो केमिस्ट्री हो, होम साइंस हो, तो ये तो आपका मेन पेपर है, तो मेन पेपर के बारे में आप थोड़ा बहुत जान लेंगे तो अच्छा रहेगा। अब आपसे INTERVIEW में आपसे फार्मूला तो पूछेगा नहीं, और यहाँ पे हर चीज़ को रिलेट तो किया नहीं जाएगा। जो बताइए, जो जीव आप केमिस्ट्री से किए हैं तो जीविका का क्या फ़ायदा, तो इस प्रकार का क्वेश्चन जो है नहीं के बराबर ही पूछा जाता है। वैसा कोई ग्रेजुएशन अगर कोई किए हुआ है, जैसे ग्रामीण क्षेत्र डेवलपमेंट वगैरह ये सबसे, तो उससे रिलेट किया जाता है। तो इसके लिए जो है आप ज़्यादा परेशान ना हो। तो यहाँ पे जो है आप लोग अपने ग्रेजुएशन पेपर के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी रखेंगे, क्योंकि जिन ग्रेजुएशन पेपर से आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है, वो तो वहाँ पे पैनल में जो लोग बैठे हैं उनके ऊपर डिपेंड करता है जो आपसे क्या पूछेंगे। तो यहाँ पे आप लोग को तो अपने पेपर के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी होना चाहिए ना, तो ये चीज़ आप लोग देख लीजिएगा। और अगर आपके मन में और कोई क्वेश्चन अगर आता है, अगर इस बुक में इसकी जानकारी नहीं मिलती है, तो आप लोग गूगल से भी हेल्प ले सकते हैं, वहाँ पे भी आपको जानकारी जो है मिल जाएगी। और यहाँ पे जो हम लोग क्वेश्चन का आंसर जो दिए है, आप जीविका में क्यों जाना चाहते हैं, तो ये बहुत ही छोटा जवाब है और सरल है। आप इसमें अपने अनुसार जो भी ऐड करना चाहते हैं आप ऐड कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप उसमें थोड़ा बहुत ऐड करके आप उसका जवाब दे सकते हैं। आप इसको रटिएगा बिल्कुल नहीं, आप इसको समझ लीजिएगा। जब कोई चीज़ समझा हुआ रहता है तो उसका आंसर देना बहुत ही आसान होता है, आप एक फ्लो में पूरा आंसर दे सकते हैं। तो जो है रटने की ज़रूरत नहीं है। अभी आपके पास जो है थोड़ा बहुत समय है तो उसका यूज कर सकते हैं। यहाँ पे एक और क्वेश्चन पूछा गया था, जो जीविका जो है महिलाओं के लिए ही क्यों है। तो सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए, जो यह परियोजना जो है जीविका परियोजना, ये महिलाओं के लिए ही शुरू की। इसका आंसर भी आप खुद इस बुक से आप निकाल सकते हैं। जब आप इस बुक को एक बार रीड कीजिएगा तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर इसमें से आपको निकल जाएगा। और इस बुक में ज़्यादा पेज भी नहीं है, आप एक घंटा में इस बुक को रीड कर सकते हैं। और ये जो बुक है हम लोग टेलीग्राम चैनल पर पहले ही अपलोड कर चुके हैं और इसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो आप उस लिंक के माध्यम से टेलीग्राम चैनल से आप इसे लोड कर सकते हैं, या डायरेक्ट आप टेलीग्राम चैनल पे Dkm4u education search कीजिएगा, चैनल आ जाएगा, आप वहाँ से इस बुक को डाउनलोड कर लीजिए। इस बुक में बहुत ही बारीकी से हर चीज़ को समझाया गया है। हम लोग को ये बुक बहुत ही पसंद आया, इसलिए हम आप लोग को एक बार जो है बोलेंगे जो इसको रीड कर लीजिए।
इसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा आपको, ये बहुत ही आसान भाषा में समझाया गया है इस बुक में। तो यहाँ पे जो है INTERVIEW से संबंधित जो है हम लोग आपके लिए ये video लाए हैं, जिसमें हम लोग अपने तरफ से आप लोग को कुछ हेल्प पहुँचाने की कोशिश किए हैं, जिससे आप लोग का INTERVIEW में कुछ हेल्प मिल सके। तो हम आशा करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी। हो सके तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले video में।